नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ jaiswal sir बात करेंगे Hindi Grammar के मॉक टेस्ट में सभी का वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों। यहाँ पर 30 प्रश्न रहने वाले हैं, हर एक प्रश्न यहाँ पे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। पिछली क्लासेज भी आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और ये जो Hindi Grammar की आपके कंसेप्ट आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ठीक है। पहला प्रश्न है, स्टेशन किस भाषा का शब्द है दोस्तों? ठीक है, चीनी भाषा का शब्द है, डच का है, फ्रेंच का है या अंग्रेजी का होगा? सभी लोग कमेंट करेंगे। तो स्टेशन किस भाषा का शब्द है? तो स्टेशन दोस्तों आपकी है अंग्रेजी भाषा का शब्द है, सभी लोग जानते हैं, ठीक है। और अंत में बताना दोस्तों, आज की क्लास में 30 में से आप लोगों का कितना स्कोर है। 30 में से अगर आप लोगों का स्कोर 20 प्लस है तो बहुत ही बहुत उम्दा लाजवाब आपकी तैयारी चल रही है। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, संकर शब्द का अर्थ क्या होता है? प्रश्न पूछा गया है कि संकर शब्द का अर्थ बताना है। तत्सम शब्द, तद्भव, विदेशी या दो भाषाओं के शब्द से मिलकर बना हुआ। तो नाम से ही पता है शंकर, यानी कुछ ना कुछ जुड़ा हुआ है, यानी दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर जो शब्द बनता है वह हमारा दोस्तों संकर शब्द बनता है। तीसरा प्रश्न देख लेते हैं, रेलगाड़ी शब्द है, तत्सम शब्द है, देशज शब्द है, विदेशज है या संकर शब्द है। तो रेलगाड़ी कैसा शब्द है? रेल तो सभी लोग जानते हैं अंग्रेजी शब्द है, लेकिन गाड़ी जो है ये अब क्या है दोस्तों, सभी लोग बताएंगे, ठीक है। यह देशज शब्द से हो सकता है और आप लोग कमेंट के माध्यम में बता सकते हैं। तो दोस्तों अब रेलगाड़ी जो शब्द है ये भी संकर शब्द कहलाएगा, दो भाषाओं से मिलकर बना हुआ शब्द है तो संकर शब्द कहलाएगा। और दर्शन का तद्भव क्या होगा? अगर दर्शन का आप एग्जाम में अप-, अपठित गद्यांश और पद्यांश में पूछ लिया गया, एक दर्शन शब्द आया, उसमें पूछा गया कि इसका तद्भव रूप बताइए, तो आप क्या बताएंगे? दर्शन, दर्शन, दर्श या दर्शन। तो राइट ऑप्शन आ चुका है कमेंट बॉक्स में, बहुत बहुत धन्यवाद। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संधि शब्द है आपकी तत्सम है, देशज है, विदेशज है, तद्भव है। तो संधि शब्द की पहचान करना है सभी मित्रों को। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों संधि शब्द बताइए। देखिए संधि जो शब्द होता है वह हमारा कैसा शब्द होता है? तो संधि हमारा तत्सम शब्द है, क्योंकि तत्सम शब्द वे होते हैं जो हमारे संस्कृत से डायरेक्टली दोस्तों लिए जाते हैं। आई होप आप लोग अच्छे तरीके से समझते हैं, आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ हैं, ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। अगला प्रश्न है, लोटा शब्द है। दोस्तों आपको पता है हिंदी और संस्कृत में अगर 30 में 30 लाना है या 25 प्लस लाना है तो ग्रामर का जो पार्ट रहता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ये बहुत ही रोल अदा करता है आपके सिलेक्शन के लिए, अधिकतम मार्क्स आपके भाषा में लाने के लिए, लैंग्वेज में लाने के लिए। लोटा शब्द कौन सा है? देखिए दोस्तों तत्सम, देशज, विदेशज और तद्भव। लोटा, देखिए लोटा जो शब्द है हमारा देशज शब्द कहलाता है, और देशज शब्द वे होते हैं जिनकी उत्पत्ति क्या है, उत्पत्ति के मूल का तो पता नहीं होता कहाँ से उत्पत्ति होती है, परंतु प्रचलन में होता है बोलचाल में, और ऐसे शब्द देशज शब्द कहलाते हैं। ये शब्द आमतौर पर क्षेत्रीय भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। लोटा वोटा वगैरह हो गया, लोटा हो गया, कटोरा, डोंगा, डिबिया, खिचड़ी, खिड़की, पगड़ी, अंटा, चसक, चिड़िया, जूता, ठेठ, ठुमरी, तेंदुआ, फनगी, कलाई, ये सारी चीज़ें हमारे देशज शब्द कहलाते हैं। अब बताइए कमल किस प्रकार का शब्द है? रूढ़ है, आपका यौगिक है, योग रूढ़ है या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों कमल आपका किस प्रकार का शब्द होगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। तो <coughs> कमल जो दोस्तों यहाँ पे शब्द होगा वह आपका कैसा शब्द हो जाएगा? तो वह आपका रूढ़ शब्द कहलाएगा। कैसा है? रूढ़, यौगिक, योग रूढ़, ये तीनों चीज़ों को मैं ऑलरेडी आपको पहले ही बता चुका हूँ पिछली क्लासेज में पूरा डिटेल के साथ। अगर आपने पिछली क्लासेज नहीं दिखा तो प्लेलिस्ट में जाइए, हिंदी ग्रामर की क्लासेज आपको मिल जाएगी दोस्तों। ठीक है, पाठशाला किस प्रकार का शब्द होता है? रूढ़ है, यौगिक है, योग रूढ़ या इनमें से कोई नहीं। तो पाठ और शाला ये दो आपके अलग अलग जुड़े हुए हैं। ठीक है, पाठ और शाला, तो पाठ और शाला दो अलग अलग जुड़े हैं, तो यानी कि यौगिक शब्द हो जाएगा। जी है दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न। दशानन किस प्रकार का शब्द है? रूढ़ है, यौगिक है, योग रूढ़ है या आपका इनमें से कोई नहीं है। तो दशानन दोस्तों किस प्रकार का शब्द कहलाता है? तो दशानन आपका क्या कहलाता है? योग रूढ़ कहलाता है। दस आनन, ठीक है, योग रूढ़ ये भी शब्द कहलाएगा, क्योंकि दस आनन, दस मुख वाला अपने समान अर्थ में प्रचलित न होकर रावण में है। दशानन में क्या रावण में अर्थ है? तो अर्थ में रूढ़ हो गया, लेकिन दशानन जो है आपका योग रूढ़ शब्द आएगा, अर्थ में रूढ़ हो जाएगा। रावण कैसा है? रावण एक रूढ़ शब्द हो जाएगा, लेकिन अगर आपका दशानन तो दशानन आपका योग रूढ़ शब्द हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है? चाय, रिक्शा, कमरा और कैंची। सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक देते रहेंगे। देखिए तुर्की भाषा के शब्द की बात कर रहे हैं, तुर्की भाषा के शब्द की बात करें तो कैंची दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा? तुर्की भाषा का शब्द हो जाएगा। और इनमें से तत्सम शब्द का चयन करना है, बारात, वर्षा, हाथी, आंसू। तो यहाँ पे तत्सम शब्द कौन सा आएगा सभी लोग बताएंगे। तो यहाँ पे जो वर्षा शब्द है, वर्षा शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों? हमारा तत्सम शब्द हो जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो लाइक कर लेंगे सभी प्यारे मित्र, वीडियो लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का सपोर्ट लाजवाब उम्दा है दोस्तों। वस्तु, स्थान या भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या विशेष कहते हैं। तो वस्तु, स्थान, भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं दोस्तों? इसी को ही तो संज्ञा कहते हैं। जी हाँ, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्यारा सा प्रश्न है कि व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तीन होते हैं, चार होते हैं, पांच होते हैं या आपके छह होते हैं। तो व्युत्पत्ति के आधार पर बताना है दोस्तों। व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा हमारे संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं? तो तीन भेद होते हैं। पहला होता है रूढ़, दूसरा होता है यौगिक और तीसरा होता है आपका योग रूढ़। जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग से ना बने तो उन्हें किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हो तो उनके टुकड़ों का कोई अर्थ नहीं होता तो उन्हें ही रूढ़ शब्द कहते हैं। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, स्त्रीतत्व शब्द में कौन सी संज्ञा होगी? ये ऐसे क्वेश्चन आईएएस आईपीएस में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा सकता है, ग्रामर की कोई सीमा नहीं होती। संधि, समास, प्रत्यय, संज्ञा, सर्वनाम, उपसर्ग, ठीक है, यही सारी चीज़ें तो हमारी ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। कारक हो गया, रूप हो गए, ठीक है। स्त्री तत्व शब्द में कौन सी संज्ञा होगी? जातिवाचक है, व्यक्तिवाचक है, भाववाचक है या द्रव्यवाचक? तो यह तो आपका द्रव्यवाचक कोई तुलना भार से संबंधित है तो नहीं है, तो इस स्त्री तत्व में आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? भाववाचक हो जाएगा। I think option number C सही हो जाएगा। भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होगा? भारतीयों, भारतीयों, भारतीयों या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय शब्द का बहुवचन पूछा गया है। देखिए एक वचन, बहुवचन, द्विवचन, ये भी प्रश्न आते हैं। तो भारतीय शब्द का बहुवचन भारतीयों हो जाएगा, मेरे प्यारे भारतीयों, ठीक है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? सूर्याणी, सूर्या, सूर्याई या सूर्यो। सभी लोग कमेंट करेंगे, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग शब्द बताना है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन आपका बी ऑप्शन के साथ जाएगा, सूर्या हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है दोस्तों, बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है। इस वाक्य में बुढ़ापा शब्द की संज्ञा बताना है। बुढ़ापा शब्द की संज्ञा क्या होगी? जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, तो वाक्य देखिए अभिशाप होना यानी कि उसका क्या है, भाव बताया जा रहा है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न है, प्यारा सा प्रश्न है, ठीक है। क्या पूछा जा रहा है कि इनमें से आप लोग ये बताइए मेरे प्यारे मित्रों कि शब्दों में कौन सा शब्द संज्ञा है, ठीक है। क्रुद्ध है, क्रोध है, क्रोधी है या क्रोधित है। अब बताना है शब्द में संज्ञा कौन सा होगा, किस शब्द में आपका संज्ञा शब्द है। सभी लोग कमेंट करेंगे। तो यहाँ पे जो क्रोध शब्द लिखा गया है, क्रोध में क्या हो जाएगा दोस्तों, संज्ञा शब्द हो जाएगा। आई थिंक आपका क्रोध ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सभी मित्रों को। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, सभी ग्रुप में, क्योंकि ग्रामर की क्लास है। और आंसू का बहुवचन क्या होगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। आंसू, आंसुएं, आंसुओं या इनमें से कोई नहीं। तो आंसू का बहुवचन क्या होता है? तो आंसू का बहुवचन क्या होता है कि ये आंसुओं हो जाएगा, कि आंसू ही होते हैं। सभी लोग कमेंट करेंगे तो राइट ऑप्शन आंसू हो जाएगा। अब बताइए निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है, और पुल्लिंग शब्द कौन सा है? बुढ़ापा है, जड़ता है, घटना है, दया है, ठीक है। तो पुल्लिंग शब्द यहाँ पे क्या है, बुढ़ापा पुल्लिंग शब्द है अगर, ठीक है, क्या हो जाएगा, बुढ़ापा यहाँ पे पुल्लिंग में आ जाएगा। और अगला प्रश्न दोस्तों है कि वाक्य को पढ़िए और उसमें कारक के सही भेद को पहचानना है। वाक्य है, हे प्रभो मेरी इच्छा पूर्ण करो। वाक्य दिया गया हे प्रभो मेरी इच्छा पूर्ण करो। कर्म कारक है, अधिकरण है, संबंध है, अपादान है। संबंध का के की, हे प्रभो मेरी इच्छा पूर्ण करो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सभी लोग सभी लोग बताएंगे।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? हे प्रभु मेरी इच्छा पूर्ण करो, यहाँ पे संबंध कारक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न। भाववाचक संज्ञा बताना है, लड़कापन, लड़काई, लड़कपन या लड़काईपन। तो भाववाचक किसमें आ रहा है? भाववचन आपके, ठीक है, लड़कापन में कि लड़कपन में आएगा? भैया लड़कपन में आएगा, लड़कापन नहीं करना, गलत ऑप्शन है। ठीक है, राइट ऑप्शन आपका सी के साथ जाएगा। अगला प्रश्न है, सच्चरिता किस मूल शब्द से बना हुआ है? सभी लोग कमेंट करेंगे। सतचरित्र, चरित्र, चरित्रता या सच्चरित्र। तो जो दोस्तों सच्चरिता है ये किस मूल शब्द से बना हुआ है? तो ये आपके चरित्र मूल शब्द से आपका सच्चरिता बना हुआ है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, प्यारा सा प्रश्न है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। कौन सा शब्द बहुवचन है? माता, प्राण, लड़का, किताब। तो यहाँ पे बहुवचन की बात कर रहे हैं। देखिए, मेरे प्राण चले गए, उसके प्राण चले गए, बहुत से लोगों के प्राण चले गए, ठीक है, यानी कि पूरे ए, बहुत सारे लोगों के प्राण गए, मतलब प्राण जो शब्द है ये बहुवचन में आएगा, ठीक है, वही रहेगा। बाकी माताएं हो गए, लड़के हो गए, किताबें हो गई, ये बहुवचन आएंगे, लेकिन प्राण का आपका प्राण यही बहुवचन कहलाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सा शब्द पुल्लिंग होगा? आपका कपट है, सुंदरता है, मूर्खता है, निद्रा है, तो पुल्लिंग शब्द की पहचान करना है। तो यहाँ पे जो शब्द पुल्लिंग में आएगा वह दोस्तों कपट आई थिंक होना चाहिए। देखते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, पहला ऑप्शन सही जाएगा, कपट यहाँ पुल्लिंग में हो जाएगा। और गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है इसमें, ठीक है। दो ऑप्शन में बहुत जगह ढूंढा, बहुत जगह ये सारी बुक में देखा, अदर अदर जो आपके सर्च किया वहाँ पे देखा, दो इसमें आंसर आपको पता चले, ठीक है। तो आपको बताना इसमें से दो में से कौन सा सही होगा। देखिए एक जगह मूर्खता लिखा था और एक एक जगह आपके गीदड़नी लिखा था। फिफ्टी फिफ्टी चांसेज है दोनों में। आपको लोगों को कमेंट के माध्यम से बताना है, इसमें क्लियर करना है कि गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होता है, आपको क्लियर करके इसका आंसर बताना है। अब देखते हैं अगला प्रश्न, किस वाक्य में अपादान कारक है? राम ने रावण को मारा, मोहन से अब सहा नहीं गया, से आया, को आया, हिमालय से गंगा निकलती है, चाकू से फल निकाटा। तो से से देखिए तीनों में है तो तीनों तो हो नहीं सकता, ठीक है। अर्थात हमें यहाँ से भी अगर हमें पता भी नहीं है तो अर्थ देखिए इसमें को आया है, से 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 कारक पहचान देखिए, कारक चिन्ह देखिए, ठीक है। तो इसमें तीनों में से से इसमें को है, तो अर्थात अपादान कारक क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। हिमालय से गंगा निकलती है। अब देखिए ध्यानपूर्वक क्या दिया गया है, किस वाक्य में अपादान कारक, अपादान कारक यानी अलग होने के अर्थ में। तो राम ने रावण को तीर से मारा, मोहन से अब सहा नहीं गया, हिमालय से गंगा निकलती है, चाकू से फल काटो। तो यहाँ पे आई थिंक जो ऑप्शन सही होगा, हिमालय गंगा से निकलती है, अपादान कारक होगा। अब आप लोगों को कमेंट से जानना, फीडबैक जानेंगे कि क्या हो जाएगा। यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है दोस्तों इस प्रकार के प्रश्नों को सेम सेम जब क्वेश्चन होते जब हमें हो जाता है, ठीक है, तो आप लोगों को भी हो सकता है, सबको होता है, ऐसा नहीं दोस्तों, क्योंकि ठीक है सब लोग सीखते हैं, गलतियों से सीख मिलती है। और हिंदी शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? जो हिंदी शब्द में लिंग शब्दों का निर्धारण होता है वह संज्ञा के आधार पर, सर्वनाम की क्रिया के या प्रत्यय के आधार पर होता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, लिंग निर्धारण में किसके आधार पर होता है? तो संज्ञा के आधार पर होता है। अगला प्रश्न है, भाववाचक संज्ञा कौन सी है? शत्रुता, वीर, मनुष्य, गुरु। तो भाववाचक संज्ञा बताना है, इसमें आपको भाव दिख रहा हो, ठीक है। तो शत्रुता या शत्रुता जो है यही भाव कहलाता है। शत्रुता क्या है? यह भाववाचक संज्ञा की कैटेगरी में आता है, ठीक है। बहुत सारे आते हैं आपके, शत्रुता हो गया। देखिए भाववाचक में चार फोर टाइप के आते हैं। पहला होता देखिए भाववाचक में गुण के आधार पर सुंदरता, कुशाग्रता, बुद्धिमत्ता। अवस्था के आधार पर बचपन, जवानी, बुढ़ापा, ये अवस्था के आधार पर है। और दशा के आधार पर अवनति, उन्नति, ढलान, चढ़ाई, ये सारी चीज़ें। और भाव के अर्थ में देखें तो आपकी कृपणता हो गया, यानी कि कहते हैं ना कृपणता करना, शत्रुता करना, मित्रता हो गया, ये भाववाचक संज्ञा के चार प्रकार के होते हैं। और तीसवा प्रश्न आइए देख लेते हैं, शब्दों में स्त्रीलिंग शब्दों का चयन करना है। जो शब्द हो, ये शब्द दिए गए चार, अब इसमें आपको बताना है स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। अपराध, अध्याय, स्वदेश या स्थापना। सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। ये आपके लिए मॉक क्वेश्चन है, देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन कंप्लीट करता है। स्त्रीलिंग शब्दों का चयन करना है, अपराध, अध्याय और स्वदेश। तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सिलेक्शन पाने के लिए इसी तैयारी जारी रखें, ठीक है। तैयारी जितनी ज़्यादा जारी रखेंगे आपको आसान रहता है, क्योंकि सारी चीज़ें हमें हमारे माइंड में क्या स्टोर होते रहती हैं और रनअप में रहती हैं, और स्टडी रनअप में रहता है तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो चलिए दोस्तों, सभी मित्रों को शुभ रात्रि।